हेलो फ्रेंड्स, ब्राइट E-LEARNING के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। जी हाँ फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे कि एक्सेल के अंदर जो नेम होते हैं या जो लिखा जाता है कोई भी नेम वगैरह, उसको कैसे कन्वर्ट करते हैं capital लेटर में, small लेटर में या प्रॉपर लेटर में, वो देखेंगे। तो सबसे फर्स्ट यहाँ पे कुछ नेम दे रखे हैं जो small लेटर में है। अब मैं इनको कन्वर्ट करता हूँ capital लेटर, प्रॉपर और लोअर, तीनों में यहाँ पे देखेंगे। तो फर्स्ट मैं यहाँ लिखता हूँ upper case. अपर का मतलब होता है पूरे लेटर capital. तो मैं सबसे पहले यहाँ लिख देता हूँ अपर। फर्स्ट अपर में कन्वर्ट करेंगे, उसके बाद करेंगे लोअर में और फिर करेंगे प्रॉपर में। अपर का मतलब सभी लेटर capital आएंगे, लोअर का मतलब सभी लेटर स्मॉल आएंगे और प्रॉपर का मतलब फर्स्ट लेटर capital बाकी स्मॉल आएगा। तो फर्स्ट formula अप्लाई करते हैं अपर पे। यहाँ पे लिखते हैं इक्वल का साइन और यहाँ लिखेंगे अपर। अब जो formula होगा वो capital या स्मॉल या प्रॉपर किसी में भी लिखो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो मैं यहाँ फर्स्ट लिखता हूँ अपर, शिफ्ट और नाइन से ब्रैकेट स्टार्ट कर देंगे यहाँ पे, और जिस टेक्स्ट को चेंज करना है उस पर क्लिक करेंगे, ब्रैकेट को कर देंगे क्लोज और देन एंटर। जैसे ही मैं एंटर प्रेस करूँगा, यहाँ पे जो small लेटर है वो कन्वर्ट होके आ जाएगा capital लेटर के अंदर। अब फर्स्ट जो चेंज हो गया उसी को मैं यहाँ से ड्रॉ कर दूंगा और सभी लेटर किस में कन्वर्ट हो जाएंगे, capital लेटर में। अब capital लेटर से अगेन अगर मेरे को चेंज करना होगा small लेटर में, तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा इक्वल, फिर यहाँ लिखूंगा मैं लोअर, उसके बाद अगेन शिफ्ट और नाइन से bracket start, click, bracket close, then enter, select and now, और ये सभी लेटर हो गए small लेटर में, जो capital से कन्वर्ट हो गया small लेटर के अंदर। ऐसे ही मैं कन्वर्ट कर सकता हूँ प्रॉपर के अंदर, जिसमें फर्स्ट लेटर capital होगा, बाकी लेटर होंगे स्मॉल। तो यहाँ पे formula लगाएंगे इक्वल, फर्स्ट लिखेंगे प्रॉपर, शिफ्ट और नाइन से again bracket start, click, bracket बंद, देन एंटर, क्लिक नाउ, और यहाँ पे कर देंगे डाउन। डाउन करते हैं यहाँ पे सभी वैल्यू किस में कन्वर्ट हो गई, प्रॉपर में, जो सभी टेक्स्ट थे वो प्रॉपर में कन्वर्ट हो गया। इसी फॉर्मूले को मैं दूसरी शीट पे अप्लाई कर सकता हूँ। इसके लिए मैं दूसरी शीट पे क्लिक करके नई शीट बना लेता हूँ। यहाँ लिखता हूँ अपर, लोअर और प्रॉपर। अपर में वही सभी लेटर capital, लोअर में स्मॉल और प्रॉपर में फर्स्ट capital बाकी स्मॉल। सबसे पहले formula लगाएंगे equal, then upper U double P R, shift और नाइन से ब्रैकेट स्टार्ट, और यहाँ पे क्लिक करेंगे सीट नंबर फोर्थ पे, क्योंकि फोर्थ की जो वैल्यू है वो अपने को सीट नंबर फिफ्थ में लानी है और कन्वर्ट करना है। तो फोर्थ पे यहाँ क्लिक करता हूँ और फर्स्ट यहाँ क्लिक कर देता हूँ। इस पर क्लिक करने के बाद मैं यहाँ पे ब्रैकेट बंद कर देता हूँ और एंटर प्रेस कर देता हूँ। तो ये कन्वर्ट होके small letter से capital लेटर में कन्वर्ट हो गया। ऐसे ही मान लो मेरे को लोअर में करना है, मतलब कैपिटल से small letter में कन्वर्ट करना है, तो again equal L O W R lower, shift और नाइन से अगेन ब्रैकेट स्टार्ट, और फिर क्लिक करेंगे सीट नंबर फोर्थ पे, और फोर्थ में जो कन्वर्ट करना है अपर को लोअर में कन्वर्ट करना है तो मैं यहाँ अपर पे क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद ब्रैकेट कर दूंगा यहीं से क्लोज, देन एंटर। यहीं से एंटर प्रेस करेंगे तो सीट नंबर फाइव में लोअर में कन्वर्ट हो जाएगा और इसको कर दूंगा मैं डाउन। ऐसे यहाँ पे प्रॉपर में भी कन्वर्ट कर सकते हैं, उसके लिए अगेन इक्वल और यहाँ पे लिख देंगे proper, bracket start, again sheet number fourth पे क्लिक, ब्रैकेट क्लोज और यहीं पे एंटर। एंटर करते ही सीट नंबर फिफ्थ में ये हो गया प्रॉपर लेटर में कन्वर्ट। तो इस प्रकार से अपर लोअर एंड प्रॉपर का जो formula होता है वो अप्लाई किया जाता है विद इन सीट या विदाउट सीट, दूसरी सीट से अलग सीट में या मान लो उसी सीट के अंदर भी आप अप्लाई कर सकते हैं।